दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि Paper plate machine से हम एक मशीन से कितने तरह का आइटम बना सकते हैं और उस आइटम को कितने कितने रुपए का हम बेच सकते हैं। क्योंकि मशीन लगाने के लिए तो हर कोई बताते हैं और एक्सप्लेन ये नहीं करते हैं कि कितना आइटम बनेगा और उसके बाद उसको कितने का हमें सेल करना है। जो एग्जैक्ट है वो रेट कोई नहीं बताता है, सब अनुमान के हिसाब से बता देता है। तो आज हम आप सबको एक वीडियो देंगे, इसमें आपको सारा डिटेल मिलेगा कि कितने का कौन सा आइटम बेचना है और कौन सा कितने साइज़ में बनता है और एक मशीन में कितना आइटम निकल पाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मेरे यहाँ पे सारा कटोरी प्लेट हम लगा रखे हैं जो कि छोटे आइटम में है। और अभी क्या है कि अभी थाली का सीज़न नहीं है, तो आप लोग थाली में परेशान ना हो तो बहुत बेहतर है। अभी आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप सिर्फ और सिर्फ दोना प्लेट बनाएं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरा प्लेट है, ये देखिए ये आठ इंच का प्लेट है जो कि आठ इंच के रोल में ही बनता है। बहुत लोग इसके लिए साढ़े आठ इंच का रोल ले आते हैं, उसमें उनको जो है प्रोडक्शन कम निकलता है, पीस कम निकलता है और उनका प्रॉफिट भी कम होता है। तो इसलिए आठ इंच का ही रोल लाना है। तो एक तो आपको ये बन जाएगा आठ इंच का। चलिए हम आपको ऐसे नहीं बताएंगे, हम बताते हैं बिल्कुल जीरो साइज से शुरू करते हैं, छोटा आइटम से, उसके बाद आपको बड़ा आइटम तक ले जाएंगे। देखिए ये है अपना चार इंच का गोलगप्पा पानी पूरी कटोरी है, चार इंच इसको कहते हैं। ये चार इंच के पेपर में रेडी होता है और इसमें पैकिंग अभी हम कर रहे हैं बाईस पीस का। और ये मार्केट में जो जा रहा है वो तीन रुपये से साढ़े तीन रुपये का ये जा रहा है। जैसा आपको मार्केट प्राइस लगे वैसा आप इसको बेच सकते हैं। तो ये हो गया अपना चार इंच का, ठीक है, जो कि कई जगह पे चल रहा है, कई जगह पर नहीं भी चलता है, लेकिन बहुत जगह पे चलता है। अब इसी में फिर आता है हमारा साढ़े चार इंच। ये साढ़े चार इंच के पेपर में चार नंबर इसको बोलता है कि चार नंबर गोलगप्पा पानीपुरी, ये साढ़े चार इंच के पेपर में बनता है। लोग इसके लिए पाँच इंच का पेपर ले आते हैं, तो ये गलती नहीं करना है। आपको जब भी लेना है तो साढ़े चार इंच नाप के लेना है इंची टेप से। ये साढ़े चार इंच में ये बनता है। तो ये जो दोनों है गोलगप्पा, ये बहुत जगह पे दोनों चलता है, कई जगह पे एक ये चलता है और एक ये चलता है। इसकी बात करें तो इसको हम साढ़े तीन से चार रुपये का भी सेल करते हैं।
साथ साथ हम आपको प्राइस भी बता रहे हैं, कितने का बेचना है, कितना का पैकिंग है, कितना इंच रोल लग रहा है, ये सब बता रहे हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहे। और भाई एक लाइक करने में कौन सा आपको पैसा लगता है यार, अगर सही लग रहा है, आपके मतलब का वीडियो है, तो कम से कम लाइक तो कर दो यार। सिर्फ आपको लाइक करने में बोल रहा हूँ, पैसा तो आपसे मांगता नहीं हूँ कि आपका भाई वीडियो आपको दे रहा हूँ तो आप इसके लिए कुछ आप इसमें इन्वेस्टमेंट करो। सिर्फ लाइक करो ताकि हम आपके लिए और वीडियो लाते रहें। तो ये दो हो गया आपका चार इंची और ये साढ़े चार इंची। ये बिकता है तीन साढ़े तीन में, ये बिकता है साढ़े तीन चार में, दोनों का बाईस पीस का पैकिंग है मेरा ये, अपने एरिया में आप देख लेना। उसके बाद मेरा आता है ये छः नंबर का सब्जी कटोरी भी इसको बोलते हैं, प्रसाद कटोरी भी इसको बोलते हैं। ये भी बाईस पीस का पैकिंग है। एक बार आपको क्लियर बता दें कि मेरा जितना भी पैकेट है सब बाईस पीस का होता है, ये भी बाईस पीस का है। तो ये सारा जो है ये छः इंच का है और ये मात्र छः इंच के प्लेट में पेपर में ये कटोरी और प्लेट रेडी होता है, ठीक है। तो ये है जो कि छः इंच का, और ये हमारा साढ़े पाँच रुपये या छः रुपये का हम इसको आराम से बेचते हैं। साढ़े पाँच छः रुपये का आराम से बिकता है ये, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर यदि हम देते हैं ठेले वाले को तो वो इसको सात आठ रुपये का लेगा, क्योंकि उसका प्राइस अलग होता है, ये दुकानदार के लिए है ये। अब इसी में छः इंच में ये देखिए प्लेट भी रेडी होता है, जो कि छः इंच का ही पेपर में रेडी होता है, ये चाउमीन प्लेट इसको बोलते हैं। ये भी हम छः रुपये का सेल करते हैं, बाईस पीस ही है, सौ GSM का सारा माल बना पड़ा है, ये देख सकते हैं। इसका आप प्लेट भी है, देखिए छः इंच का ये, ये अपना सौ GSM में है और ये भी छः रुपये का ही जाता है। अब इसी में आ जाता है आपका सात इंच का दोना, जिसमें हम समोसे भी जाता है, चाट वाला भी लेता है, बहुत तरह के यूज होता है। तो ये अपना डोना हो गया सात इंच का, ये भी बाईस पीस का है और इसके लिए हमें सात इंच का ही पेपर लेना होगा। ये सात नंबर का है और सात इंच का ही पेपर आएगा, ये ना कि साढ़े सात इंच ले लिए, आठ इंच ले लिए, वो नहीं, सात इंच के पेपर में इसको बनाना है। और इसका जो प्राइस है, ये मार्केट प्राइस साढ़े सात रुपये, सात रुपये में ये भी मार्केट में जाता है। सात रुपये में कम से कम सात रुपये में ये जाएगा। अब इसी में सात नंबर में मेरा ये आ जाता है प्लेट, जो कि ये भी बाईस पीस का है और ये भी सात इंच का ही पेपर में बनता है। तो इसके लिए भी आपको सात इंच का ही पेपर लेना है और ये इसका भी रेट सेम होगा, जो रेट इसका है वही रेट इसका है, क्योंकि एक ही पेपर में दोनों बन रहा है, तो इसलिए ये इसका बढ़ेगा नहीं। अब इसी में आ जाता है हमारा आठ नंबर का प्लेट और ये आठ नंबर का डोना। देखिए तो अभी इसमें भी हम बाईस पीस ही पैक कर रहे हैं और ये मात्र आठ इंच के पेपर में ये रेडी होता है। ये आठ इंच के पेपर में प्लेट भी रेडी हो जाता है, दोना भी रेडी हो जाता है। ये रहा मेरा प्लेट और ये रहा मेरा डोना।
इसको बाउल भी बोलते हैं, कटोरी भी बोलते हैं। ये आठ इंच में रेडी होता है। तो इसके, इसको हम सेल कर रहे हैं साढ़े नौ रुपये का। तो ये आप साढ़े नौ भी कर सकते हो, दस भी कर सकते हो। बहुत लोग परेशान होते हैं कि बताइए, लेकिन अगर हम प्रॉपर तरीके से रेट बता देते हैं इस पर तो उसमें नुकसान सबका है, आपका भी है। आप तो देख के अपना फ़ायदा करो, लेकिन आपका भी नुकसान है। क्यों है कि आपके मार्केट में और भी लोग देखेंगे तो यही रेट वो भी जाएंगे लेके, फिर आपके लिए भी तो दिक्कत हो सकता है ना। तो इस चीज़ के लिए इसी वजह से हम नहीं बताते, लेकिन बहुत लोग कमेंट्स कर रहे थे कि आप कितने का बेचे, कितने का बेचे बताइए। तो ये हम आपको बता दिए हैं। और ये जितना भी आइटम आप देख रहे हैं, आइटम आप गिन लो, ये रेगुलर चलने वाला आइटम है, ठीक है। और ये कंटिन्यू चलता है। इतना आपको अगर मशीन लगाते हो तो ये सारा डाई आपको लेना पड़ेगा, जो, जो कि आठ डाई है। ये तो सिर्फ कटोरी प्लेट में है। अभी इसमें आपको थाली भी निकालना है, बारह इंच तेरह इंच का थाली भी होता है, वो अभी हम खुद भी नहीं बना रहे हैं, क्योंकि मेरे पास भी ज़्यादातर ऑर्डर जो भी आ रहा है अभी सिर्फ प्लेट का ही आ रहा है। आपको हम दिखाते हैं, देखिए ये देखिए मेरा रोल भी जो है छः सात इंच ही सिर्फ बन रहा है, इधर भी है इधर भी है। और अपने लिए भी हम जो दोना प्लेट बना रहे हैं वो भी देखिए सब वही सब बना रहे हैं, सात इंच आठ इंच। अभी पीछे छः इंच बन रहा था, ये आज आठ इंच का डाई लगा पड़ा है, इस पर आठ इंच का डाई लगा हुआ है जिस पे थाली बनता था मेरा। और दूसरे वाले पे जो है मेरा ये देखिए सात इंच का डाई लगा हुआ है। ये सब माल हमें देना है अभी, आज से कल तक में हमें सारा देना है। ये रोल भी जो है ये देखिए छः इंच का रोल है, ये दो, ये दोनों सात इंच का रोल है। उसके बाद जो भी इस पर भी वैसे ही कटा हुआ है, सात इंच आठ इंच। और, और भी माल हम काटे हैं उसको रखे हैं इधर में, तो ये भी सात आठ इंच का ही रोल पड़ा हुआ है। जैसे कि ये देखिए यहाँ भी ये सात आठ का ही है, ये आठ इंच का है, छः इंच का है, चार इंच का है। अभी ज़्यादातर मेरा जो है कटोरी प्लेट ही चल रहा है, ये आठ इंच का लगा पड़ा है। और ये आपका जो साइज है वो है, एक ही मशीन में आप सारा साइज बना सकते हैं। मशीन अगर यदि आपका अच्छा हो, क्वालिटी वाला हो और ढंग से चलने वाला हो तो उसमें आप बफर थाली भी काट सकते हैं और नॉर्मल थाली भी काट सकते हैं। और यदि सिर्फ आपको प्लेट के लिए ले, ले रहे हैं तो कोई सा भी मशीन ले लें, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सारा आइटम अगर बनाना हो आपको तो आपको मशीन अच्छा वाला लेना है, बढ़िया वाला लेना है। और अगर मशीन वशीन भी आपको चाहिए तो वो सब मेरे पास मिल जाएगा। इस काम को करने के लिए पहले आपको ट्रेनिंग की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि मशीन लगाने के लिए तो हर कोई चाहते हैं और सोचते हैं कि हम कर लेंगे, लेकिन मशीन लगाने के बाद जो समस्या आता है, जो प्रॉब्लम आता है, वो हर किसी को झेलने की बस की बात नहीं है। तो लोग परेशान हो जाते हैं, फिर मशीन बेच देते हैं। अभी हुआ है ये परसों की ही बात है, कोई बंदा इतना परेशान हो गया कि वो हमें कह रहे हैं कि भाई हम मशीन बेच रहे हैं। तो मशीन कहीं और से लिए थे पैंतालीस हज़ार में, और मशीन बहुत ही उनको समझिए कि घटिया दे दिया गया है। उनको सब पता नहीं था कि क्या मशीन होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। उनको हम अपने पास बुला के हम दिखा दिए मशीनें कि आप इस मशीन को देखो और अपने वाले देखो, अपने आप आपको समझ में आ जाएगा।
वो खुद भी देख के गए तो बोलते नहीं आपका मशीन हमारे मशीन में बहुत फ़र्क है। तो वही फ़र्क की वजह से आज उनका मशीन बंद पड़ा है, मशीन वो बेचने वाले हैं। कोशिश करेंगे हम कि आपको वो मशीन का ही वीडियो दिखा दे। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि कौन सा आइटम कितना इंची में बनता है और कितने में बिकना है, ये आपको देख लिए। ये सारा आइटम सौ GSM में है और इसमें आपको साइज़ भी बता दिए हम, रेट भी बता दिए हैं। तो और जो भी आइटम बनता है वो भी बता दिए कि मशीन में सारा आइटम बनता है। और जो भी मशीन लगाते हैं उनको सारा ये डाई लेना होगा तभी मेल में काम कर पाएंगे, क्योंकि अगर एक आध डाई लेते हैं एक आध नहीं लेते हैं तो आपके तरह छत्तीस बैठे हुए मार्केट में और कस्टमर भी बहुत है, तो इसलिए आपका उतना नहीं चल पाएगा। क्योंकि कोई भी जहाँ से एक लेगा वहीं से सब लोग सारा आइटम लेगा, तो सारा आइटम होगा जब तो आप दोगे। तो इसलिए काम करना है तो प्लानिंग करके करना है और सीख के ही करना है, बिना सीखे तो काम करना नहीं भाई। हम आप लोग को हाथ जोड़ते हैं, बिना सीखे इस काम को मत करना। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो से रेट समझ में आ गया होगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें। और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको देंगे कि ये सारा पन्नी कितने पन्नी कितने इंच में ये पैकिंग होता है जो।